दोस्तो बिक बॉस ओडिडी के घर में अगर आप अदनान सेक और सना सुल्तान के फैंस हैं तो कहीं ना कहीं ये ख़वर आपको काफी हर्ट तक निरास कर सकती है जियां दोस्तो आपके पेरो तले जमीन खिशक सकती है क्योंकि बिक बॉस के घर से इस समय के ऐसी ख़वर सामने आ रही है जो की अदनान सेक के फैंस के होश उडा देगी जियां दोस्तो पिसले हफते ही वाइल कार्ड कंटेस्टेंट के तोर पर एंटर हुए अतनान सेक को बिक बॉस के तरफ से घर के बाहर भेज दिया गया है जियां दोस्तो एक हफते के वल वो घर के अंदर ठीके हैं और इसके बाद उनका एविक्शन हो गया है आज घर के अंदर हाले में कुछ समय पहले ही एक टास्क हुआ था एलिमनेशन टास्क का जिसमें की घर के सभी कंटेस्टेंट को जो है दो अलग लग मतलब दो दो की जोरी में बांड दिया गया था यानि के घर के अंदर कुल फांच जो है जोडिया बनी थी, आपको अगर जोडी बताये तो आपको बता दे कि यहां पर पहली जोडी थी विशाल पाण्ड़े और सना मक्बूल की, दूसरी जोडी थी यहां पर नेजी और अर्मान मलिक की, तीसरी जोडी थी अदिनान सेख औ वक्त दिया था कि आपको 13 मिनट का टाइम जो है गेस करना है जिए दोस्तों टाइमिंग वाला टास्क था यानि कि गरवालों को लगबग अंदाज लगाना था कि 13 मिनट कंप्लीट हुए कि नहीं हुए उनको टाइम काउंट करना था एक तरीके से कहा जाए तो और इस दुर हो ऐसे सदेश्यों को सीधा तुरंती घर से बेगर कर दिया जाएगा और ऐसे में सना सुल्तान और अधनान सेख की जो टीम है यानि की जो जोड़ी है उसने सबसे गलत टाइम जो है वो गेस किया था गलत अंदाजा लगाया था जिसके चलते बिक बॉस के मैकर्स नहीं यह बावजुद उनके पास इतनी ज़्यादा एडवांटेस थी लेकिन उन्होंने अपनी एडवांटेस को किसी भी काम में नहीं लिया और सीवाई घर के बाहर की बातों को करने के अलावा उन्होंने शो में और कुछ भी योगदान नहीं दिया दूसरी और अगर सना सुल्ता करें उनके योगदान की बात करें तो उनका भी कुछ खास योगदान नहीं है सिवाई और दू के कुछ अलफास होगल के घर के अंदर जो है बोल लेती थी बखो भी इससे ज्यादा कुछ भी नहीं था फिलाल आपका क्या है कहना इस तोर अपने राए हमें कॉमेंट करके बताएं लेटेस्ट अब्डेट्स के लिए मंसत्त बन रही हैं